करेंगे मधिबानी पेंटिंग और मैं मधिबानी पेंटिंग आपको पहले भी करा चुटी हूँ तो बहुत जादा एक्स्क्लेनेशन में नहीं जाएंगे और अपना मधिबानी पेंटिंगाला पेस्ट करेंगे प्रैक्टिस पेस्ट भी दिया हुआ है उसको भी आप कम्प्रीट कीजिए अपने अकॉर्डिंग को भी डिजाइन उसमें बनाईए और उस पेस को भी कम्प्रीट कीजिए और आज के वल्ग में आपको हमद में बता रहे हैं जिस तरह से मैं आपको फूट कम्प्रीट करा च आज हम करने वाले हैं मदुबनी पेंटिंग और जैसा कि मैं आपको पहले करा चुकी हूँ मदुबनी पेंटिंग तो आज सरिफ मैं आपको इसमें कलरिंग बताऊंगी और इसके लिए जो प्रैक्टिस पेपर दिया हुआ है उसके आप खुछ से क्लिएट करेंगे यहां पर मैं आपको पहले भी बन टाइम करा चुकी हूँ और आज मैं सरिफ इसमें आपको कलरिंग बताऊंगे मदुबनी आर्ट इस ए ट्रडिशनल आर्ट जो पहले के टाइम पे सभी अपनी दिवारों पे और हट की रूफ इन पे इसको क्रिएट करते थे बट आजकर ये क्लोथ पे, कैंवस पे ऐसे पेंटिंग बहुत ज्यादा यूज होने लगी है मदुबनी पेंटिंग तो आप ये इसके को एक एक पेंटिंग बना सकते हैं क्रिए एक पेंटिंग यूजिंग मदुबनी आर्ट आप इतने घर के लिए एक पेंटिंग भी क्रिएट कर सकते हैं तो इसमें यहां पे मारकर्ज यूज कर रहे हूं करने के लिए और आप चाहें तो पैंसल कलर क्रियों सोयल बेस्टल जो भी आपका मन करे वो यूज तो मैं यहां पे अभी रेड पैन से स्टार्ट कर रहे हूं जहां पे हमें रेड कलर दिया हुआ है बाडर उसको फिल कर रहे हूं आप बुक में अपना स्केच पैन से कंप्लीट कीजिएगा बट अगर आप चाहें जो इसको हैंडल कर सकते हैं आप जो वाटर कलर वाटर कलर से भी कर सकते हैं चीक है मैं यहां पे अभी मारकर यूज कर रहे हूं अपने मैं अपने अखने मारकाश्च नहीं आएग अगर रहे ही हारा है क्लीट कोई कंपलशन नहीं है कि Dion में कौन से कलर यूज करने चीक है तो मैं यहां पे अभी तो मारकर से पिनिश कर रहे हूं मैं अपने मांकर को एक ही डारेक्शन में यूज़ करें जिससे कि इसमें पैचिज नहीं आएंगे छीक है जहाँ जहाँ पे रेड मांक है उसको आप फिनिश कर सकते हैं उसके अकॉर्डिक इसमें यहाँ आउटर पे रेड है इसमें बाहर के अरिया दे रखा इसका बठ हम इसमें बाहर नहीं फिल करें नाओ आएंगें ब्लू कलर नेक्स्ट ये बना इरिया इसका ब्लू फिल कर रखा ने मैं सुपिनेश करें और जहां पर ये सिंगल लाइन्स दे रखें तो इट मेंस हम इनके अपॉजिट कलर यूज करेंगे यहां पर जो बीच की लाइन्स हैं मैं उसमें कोई दूसरा कलर फिल करूंगे इसके अलावा जो बाकी होगा उसमें मैं दूसरा कलर यूज करूंगे लाइट क्रीन इसके फिंस में हमें फिल करने पहले हम आउटलाइन करते हैं और उसके बाद फिल करते हैं कि कर्व को फिनिशिंग से कलर करना है कम्प्लीट करने हैं ताकि वही शेप आए वही डारेक्शन दिखे आप पूरा फिल कर देंगे तो उसमें इसकी शेप डिफरेंट दिखेगे अब हम कर्व के साथ फिल कर रहे हैं तो इसकी इमेज उतनी ही ब्यूटिफूल जाप देशिंगे बहुत सारे कलर्स यूज होते हैं मदवनी आर्ट में और पहले की टाइम पे तो हूममेट कलर्स यूज होते थे जो फ्लार्स से कलर्स लिए जाते थे लीव्स फ्लार्स घर की इस आर्ट के लिए जो हम कलर्स बना सकते हैं वह सारे कलर्स घर की पेंटिंग के लिए यूज किया जाते थे इस आर्ट के लिए जो हट में होते थे तुम अपनी हट कोHe Si Education क्रिक है protecting थेखें तबहुथ हो करने के लिए पने घर को डाइक्प जो करने में की बाहरी दिवारों पे वाहर की यह ओस होती है से स्मक्राइब हो पेंटिंग करते थे ज़िए पैंटिग कर सकते आपने वल पैंटिंग और अपने दिवाली पर अपने बश्बस कर सकते पर सुटेकर जिस तरह से लिए और रूसी को पता है अपनी की डैकोरीशन पर वुर्क कर सबी क्लीनिंग तो होई सब की अब हम उसको टेकॉरेट करना स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए फर्स्ट आइडिया ये भी है कि आप एक प्यूरिफल सी मदभणी पेंटिंग बनाएं और अपने होम में उसको लगाएं आप जरूरी नहीं उसको कैमस बनाएं आप उसको पे कि सारी कर दिया है इसके और अब हम इसका सेकिंड कलर यूज करेंगे है और मदभणी आर्ट में मोस्टली एक फ्रेम वर्ग भी होता है बॉर्डर का डिजाइन जिस तरह से मैंने उसमें आपको बहुत सारे मदभणी डिजाइन बॉर्डर डिजाइन भी सिखाये थे तो आ आप यहां भी तेखर हो कि कितना ब्यूटिफुल बॉर्डर डिजाइन दिया हुआ है इस तरीके से आप भी अपनी पेंटिंग में कोई भी बॉर्डर बनाएगे नेक्स्ट पेस जो है हमारा पैक्टिस पेस उसको यूज कीजिए या फिर अपनी ड्राइंग फाइल में ब इसमें मैंने क्रीन का वक्ट फिनिश कर दिया है यहां पर मैं येलो फिलर वड़ कम्प्लीट कर दो है और अब हमारी बुक में बहुत कम पेसिस बच्चे हैं और जो वक्ट में करा चुकी हैं अल्रड़ी उसको आप कम्प्लीट कीजिए जैसे कि मैंने फूर्ट आपको फा अपने आप से कम्प्लीट करेंगे ओके तो इससे हो मवक्ट आपने फूर्ट वाले चेप्टर्स दोनों अपने आप से कम्प्लीट कीजिए गा इसके फिन्स में मैं औरेंज कलर दाओगें इस साइट के जो आग से इनकी आपार साइड में मैं रेड फिल्टर कीजिए यह हमारा फिशिल्स का कम्प्लीट होने वाला रॉक चिक है और अब हम ब्लू के साथ जो कंट्रास्ट लेना चाहें वो ले सकते हैं यहां पी और इंज बहुत बीडिफुल लगेगा तो मैं जो सेंटर वाली लाइन हैं उसमें और इंज ही फिल करें बहुत कलर्फुल होती है प्रिंटिंग आप कोई भी कलर्स यूज़ कर सकते हैं अपने कोड़े और यहां मैं दूसरे में भी फिल कर रहे हूं चीक है इसके बाटर के लिए भी मैं यहां पे ब्लू यूज़ कर रहे हूं हमारी फिशेस कंप्लीट हो गई है जो स्मॉल सरकल है मैंने उसको ब्लैंक छोड़ा है इस तरीके से हमारी फिशेस कंप्लीट हो गई है अब हम इसका बॉर्डर कंप्लीट करेंगे अब बॉर्डर में जो डिशाइंस आपको दिये है वो कलर उसी कलर के आप इसको फिल कर दीज़ें वान साइड ब्यू और वान साइड रेड ये बॉर्डर में ज़रूर बनाते हैं अपनी मदों बने हाट में ये हो गया हमारा वान साइड पॉर्डर कंप्लीट अब हम रेड कलर यूज़ करेंगे झाल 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 यहां पर मैंने दूसरा बॉर्डर भी कंप्लीट कर दिया है आप सभी इस पेज़ को कंप्लीट कर लीज़ेगा और सभी मुझसे शेयर कीज़े मैं हर बार बोलती हूँ कोई बहुत कंप स्टुडेंट इसको कंप्लीट करें जा उसे असतुम्र करोंगे आप तो आप सभी को अपना वर कंप्लीट करके और उसे शेयर करना है मेरे पास इसका work आएगा मैं उसी की marking करूँगे तो आप सभी share कीजिए और इसको complete कीजिए Thank you